Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. आज मैं फिर से आ गई हूँ न्यू रीडिंग के साथ में। आज का टॉपिक आपको पता ही है कि आप लोग डिमांड कर रहे थे कि जिसने black magic Kiya Hai Uska क्या होगा, क्या उसे कर्मा मिलेगा, क्या उसको सज़ा मिलेगी। तो ये वीडियो उसी के ऊपर है कि जिसने आप पर black magic Kiya Hai, आपके फैमिली को ख़राब किया है, आपके पार्टनर को आपसे छीन के ले गई है या ले गया है, तो उसी चीज़ के ऊपर आज का टॉपिक है कि punishment for black magic. Okay, तो यहाँ पर ये जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए। हम किसी का भी बुरा नहीं सोच रहे हैं, ठीक है, लेकिन जिसने जैसा किया है उसको वैसा कर्मा मिलना चाहिए ना। हम किसी के बारे में बुरा नहीं सोच रहे हैं कि यार उसका ऐसा हो या वैसा हो, लेकिन जिसने black magic Kiya Hai, black magic जैसी चीज़ जो होती है एक इतनी ख़राब चीज़ होती है कि आप सोच नहीं सकते। अच्छे बसे बसाए घर को, परिवार को, लाइफ को बर्बाद कर देती है। करने वाले पर भी इसका बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है, क्योंकि जो चीज़ें ये आपके ऊपर करते हैं ना, इसका इफ़ेक्ट इनकी लाइफ पर इतना बुरा पड़ता है, इनका, इनको इसका कर्मा इतना बुरा भुगतना पड़ता है। आज हम वही कर्मा देखना चाह रहे हैं कि अगर इन्होंने आपके लाइफ में black magic किया था और अब ये किस कर्मा से गुजरने वाले हैं जिनने आप पर black magic किया था। I hope topic आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग कुछ कार्ड्स निकाल लेते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताइए जो मेरे व्यूअर्स हैं उनकी ज़िंदगी में जिन्होंने black magic किया था उनका क्या हाल होने वाला है। एक कार्ड और ले लेते हैं। चलिए देख लेते हैं जिन्होंने black magic Kiya Hai. देखिए बॉटम की एनर्जी निकली है टू ऑफ वॉन्ड्स। ओके, चलिए हम देख लेंगे कि क्या होता है फोर ऑफ सोर्ड्स। कार्ड्स क्या बता रहे हैं, क्या पॉसिबिलिटी बता रहे हैं कि जो लोगों ने black magic Kiya Hai आपके ऊपर, आपकी लाइफ को बर्बाद किया है, ठीक है, तो उनका क्या कर्मा होता है, कैसा क्या बीतने वाला है। सबसे पहले तो हमारे पास में है हैंग्ड मैन। ठीक है, तो हैंग्ड मैन का कार्ड निकला है यहाँ पर। Judgement, ten of pentacles, three of swords, Two of cups, breakup वाली स्थिति दिख रही है। थ्री ऑफ सोर्ड्स है, थर्ड पार्टी सिचुएशन रही है। The wheel of fortune, karma start हो गया है उस पर्सन का। टावर, ओके। चलिए कुछ मैसेजेस मैंने निकाल के रखे हैं, देख लेते हैं कि इसमें से क्या आता है। रिस्पेक्ट, कहीं ना कहीं ये अपनी रिस्पेक्ट को खोते दिख रहे हैं। Punishment, love loss, action, return black magic, okay, community, past, future. Past भी है इनका और फ्यूचर भी है, ठीक है। I hope सारे कार्ड्स आपने देख लिए होंगे। बॉटम की एनर्जी जो देखिए यहाँ पर दिख रही है वो है टू ऑफ वॉन्ड्स। तो चलिए मैं यहाँ पर कुछ इमेजेस निकालती हूँ। अगर उसमें आपके उस दुश्मन का नाम हो जिस पर आपको शक हो कि इसने black magic Kiya है, ठीक है, तो हो सकता है कि वो व्यक्ति का नाम यहाँ पर हो जिसने आपके ऊपर black magic Kiya है और कितने समय पहले किया है ये भी हम देखेंगे। तो चलिए मैं कुछ इमेजेस निकाल लेती हूँ। इतने इमेजेस मैंने निकाले हैं और देख लेते हैं कि क्या उस व्यक्ति का नाम यहाँ आता है या नहीं, ठीक है। आप मुझे बताइएगा कि उस व्यक्ति का नाम यहाँ आया या नहीं। ओ से आता होगा, एफ, एफ से किसी का नाम आता है जो आपके, देखिए वो व्यक्ति आपके घर का ही है, फ्रेंड सर्कल में है या कोई द-, ऐसा खास व्यक्ति है जिस पर आप आंख मूंद कर भरोसा करते हैं, उसने ही ये सब किया है। क्योंकि करने वाले जो होते हैं, जलने वाले जो होते हैं, ज़्यादातर घर के लोग ही करते हैं, ठीक है। देखिए एफ बी आर आई, इसमें से जो भी नेम अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ ये पार्टनर है या ये व्यक्ति है जिसने मेरे ऊपर किया है, तो आप उसे जज कर सकते हैं कि हाँ यहाँ पर उसका नाम आया है, ठीक है। E A E O X N C, इससे आपको हेल्प मिल जाएगी कि आप जान पाएंगे कि हाँ वो व्यक्ति कौन है, ठीक है। बाकी हम उसके बारे में देखेंगे। डी एम, एम से भी आ सकता है उसका नाम, आप देख लीजिए। एच T L L two time आया है भाई, एल कोई खास नाम होगा एल से किसी का, तो आप देखिए के आपके फ्रेंड सर्कल में हो सकता है या ऑफिस में हो जो आपसे ज्वेलस हो, या परिवार में ऐसा कोई व्यक्ति है जो आपसे बहुत ज्वेलस है, ठीक है। ए एन और ये लास्ट है डब्लू, ठीक है, और एक अल्फ़ाबेट मुझे और दिख रहा है, ये है एल, ओके, ठीक है। देखिए कितने महीने पहले किया गया है, तो कुछ लोगों की लाइफ में दो महीने पहले किया गया है या दो साल पहले का ये किया हुआ black magic है। देखिए रिपीट टू आया है, तो यहाँ रिपीट टू है, मतलब टू टू मुझे दिख रहा है कि दो महीने पहले की एनर्जी बहुत ज़्यादा आई है या दो साल की। सिक्स आया है, फोर आया है, तो कुछ लोगों के लिए फोर मंथ हो सकता है, कुछ लोगों के लिए सिक्स हो सकता है और कुछ लोगों के लिए टू टू हो सकता है। आप देख लीजिए, मैं इसे जूम कर देती हूँ कि हो सकता है उस व्यक्ति का नाम इसमें हो जिस पर आपको लग रहा है शक है, तो आप देख सकते हैं। टाइम मैंने आपको बता दिया कितने महीने पहले उन्होंने किया है, चार साल पहले भी हो सकता है, छः साल पहले का भी आप पर black magic का असर है, क्योंकि आपको पता चल चुका होगा कि आपके लाइफ में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होना स्टार्ट हो गई है। काफ़ी लोगों के लिए दो महीने, छः महीने, चार महीने, ठीक है। तो ये हमने इमेजेस देख लिए हैं। अब आ जाते हैं हम रीडिंग पर, ओके। देखिए सबसे पहले तो पनिशमेंट फॉर black magic, जिसने भी आप पर काला जादू किया है ना, उसको उसके black magic करने की सज़ा मिलने वाली है। इस तरह से आप मान लीजिए कि अब उसका जो कर्मा था, ठीक है, कर्मा जो था वो स्टार्ट हो गया है। कहीं ना कहीं जो हमारा डिवाइन होता है, जो हमारे यूनिवर्स होते हैं, जो मदर गाया है, वो उन्होंने कुछ ऐसा जजमेंट करा है कि अब उस व्यक्ति का जो समय अच्छा चल रहा था ना, वो एक पहिया जो था काफ़ी टाइम से, देखिए सबका समय आता है, ये बात तो आपने भी सुनी होगी कि हर इंसान का समय आता है। तो अभी तक उस इंसान का समय चल रहा था, उसने आपको जितना हर्ट करना था, जितनी आपकी परिस्थितियों को ख़राब करना था, आपके हार्ट में ये सोर्स डालने थे, जितना भी उसको तकलीफ़ देना था ना, थ्री ऑफ सोर्स का कार्ड है, जितना भी आपका हार्ट ब्रोकन करना था वो सब कर चुकी है या कर चुका है। अब उसका समय, बुरा समय स्टार्ट हो गया है। अब वो अपने आप में अपने कर्मों के लिए रोता हुआ दिख रहा है, दिख रही है, ठीक है। जिसने भी black magic किया ना, एक बहुत बुरी चीज़ होती है black magic. उसने सोचा भी नहीं कि यार ये मैं black magic करके किसी की अच्छी खासी ज़िंदगी को ख़राब कर रही हूँ या ख़राब कर रहा हूँ। बहुतों की लाइफ ख़राब कर दी है इसने। जो पर्सन है ना, जिसने यहाँ पर black magic किया है, जिस व्यक्ति ने, उसने बहुत सारे लोगों की लाइफ ख़राब कर दी है। ये जो लव लाइफ ख़राब होती दिख रही है उस इंसान की जिसने आप पे मैजिक किया है ना, उस इंसान की लव लाइफ जो थी उसमें टावर आ गया है, ठीक है। परिवार तो उसका भी होगा, उसकी भी लव लाइफ होगी, उसका भी सब कुछ होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर उस पर्सन ने आपकी लाइफ ख़राब करी, आपके बच्चों से दूर कराया, फैमिली से दूर कराया, डिस्टेंस लाया, आप लोगों के बीच में एक ब्रेकअप लाया, फाइनेंशियल प्रॉब्लम आप लोगों के बीच में खड़ी करी। ये सारी चीज़ें उस black magic करने वाले ने आप लोगों के बीच में खड़ी करी है। उन्होंने आपको हैंग्ड कर दिया, बिल्कुल आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप किस पाथ पर जाएं, क्या करें। आपकी सिचुएशन जो है ना पूरी तरह से ख़राब कर दी थी इस black magic ने, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि जो हमारा डिवाइन है, यहाँ पर हमारे पास जजमेंट का कार्ड निकला है। जजमेंट का कार्ड हमें यही बता रहा है कि जिस व्यक्ति ने अभी तक आपके साथ में black magic किया, बुरी चीज़ें की है, उसको उसका कर्मा मिलना स्टार्ट हो गया है। क्यों? क्योंकि अब हमारे डिवाइन का न्याय शुरू हो गया है। जब डिवाइन न्याय करती है ना तो अच्छे अच्छों की बैंड बज जाती है, क्योंकि डिवाइन के आगे किसी की नहीं चल सकती है। आप दूसरी जगह ज़रूर अपना दिखा सकते हैं पैसे का रोब हर चीज़ का, लेकिन डिवाइन के आगे तो आप सोच लीजिए कि अगर आपने कुछ गड़बड़ किया तो इसका अंजाम भी बहुत बुरा होने वाला है। उस पर्सन की लाइफ में सब चीज़ें इतनी ख़राब दिख रही है, इस पर्सन की लव लाइफ तो इतनी ज़्यादा ख़राब, इतनी बद से बदतर हो गई है कि इसकी लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं दिख रहा है। अच्छी खासी प्रॉब्लम, पति पत्नी में झगड़े होना और सुकून चैन छिनता दिख रहा है। इसके जिसने आप पे black magic किया ना, वो अब खुद सुकून के लिए, चैन के लिए भीख मांग रहा है कि ईश्वर से, यूनिवर्स से प्रार्थना कर रहा है कि मुझे इस सब चीज़ों से निकालो। मगर कैसे? क्योंकि इसका तो कर्मा स्टार्ट हो गया ना, इसकी ज़िंदगी में तो टावर आना ही था। दूसरों को हमेशा इस पर्सन ने टावर दिया, दूसरों को हमेशा इसने तकलीफ़ दी, ब्रेकअप किया आपके लाइफ से। तो यहाँ मुझे दिख रहा है कि अब इसके लाइफ में ये सारी चीज़ें आना स्टार्ट हो गई है। बहुत ज़्यादा परेशान दिख रहे हैं। देखिए जो गड्ढा इन्होंने आपके लिए खोदा था ना, ये पर्सन जो हैं जिन्होंने आप पे black magic किया है, वो खुद ही उस गड्ढे में गिरते दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में दिख रहे हैं। इन्होंने आपको जो तकलीफ़ें दी, जो दर्द दिया, वो सारी चीज़ें इनको मिलने वाली है। black magic क्या होता है, कुछ समय तक तो हमारे ऊपर इफ़ेक्ट करता ही करता है, ये चीज़ तो आपको पता है कि ठीक है अगर किसी ने कर दिया है तो वो इफ़ेक्ट करेगा, लेकिन उसकी एक समय सीमा होती है और अपने कुछ कर्म होते हैं। तो आपने, मेरे जो व्यूअर्स हैं, आपने जो कर्म किए ना, उसके कारण आपके लाइफ में इस black magic ने थोड़ा बहुत तो असर डाला है, पर यहाँ पर आपका वो black magic जो था वो हटता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यूनिवर्स का एक कार्ड आया है जजमेंट। तो यूनिवर्स जो है ना, जजमेंट करती हुई दिख रही है आपके लिए। यूनिवर्स आपके सपोर्ट में है, मुझे दिख रहा है आज तक आपका कुछ ज़्यादा नहीं बिगड़ा है, थोड़ा बहुत आपके लव लाइफ में कुछ मनमुटाव आ गए हैं, आपका पार्टनर चला गया है, लेकिन एक समय सीमा निश्चित थी उस जादू की, वो जादू जो है पलटता है। तो क्या होता है कि जब हम किसी पे जादू करते हैं तो वो जादू जो होता है उसकी एक सीमा होती है। आपने सुना होगा मूठ मारी है, तो वो मूठ जो होती है ना रिटर्न आती है। तो जब रिटर्न आती है ना तो सामने वाले की जो हालत होती है, जो तकलीफ होती है, वो आप सोच नहीं सकते। ये थ्री ऑफ सोर्ड्स की तरह होती है, वो पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है, हैंग्ड की स्थिति में आ जाता है, उसको खुद को समझ में नहीं आता है कि उसकी लाइफ में हो क्या रहा है। वो सिर्फ अच्छे समय का इंतज़ार करता रहता है कि मेरी लाइफ में सब कुछ ठीक होगा, कब ठीक होगा, कब ठीक होगा। वो पैसे से बर्बाद हो जाता है। देखिए यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स है, उसकी लाइफ में ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजरता है। टावर, इतने टावर आ जाते हैं उसकी लाइफ में, इतने टावर कि जिसकी उसने कभी सोचा भी नहीं था। क्यों? क्योंकि उसने बुरे कर्म किए हैं, उसको सज़ा तो मिलनी ही है ना, यूनिवर्स तो देगी देगी। ठीक है, black magic किया है, वहीं सारी दिक्कत उनको आएगी। ये इंसान कोई परफेक्ट इंसान से या कोई गुरु से black magic करा रहा है और ये काफ़ी टाइम पहले से आपको कराया है। मैंने बताया था कि टू किसी लोगों के लिए दो महीने हो सकते हैं या दो साल हो सकते हैं या फिर तीन साल, ठीक है। तो यहाँ मुझे दिख रहा है कि इतने टाइम से ये black magic कराया गया है जिसका असर आप पर थोड़ा बहुत हुआ है। आप परेशान रहे, आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा उथल-पुथल रही, आपने बहुत कुछ खो दिया है, पर इसका कर्मा जो है वो उस इंसान को भुगतना पड़ेगा जिसने आप पर ये जादू लगाया था, ठीक है। अब आप किया हुआ जो black magic है उस पर उलटने वाला है। आप देखेंगे कि ये सारी चीज़ें उसी इंसान पर उलट रही है। मैंने आपको अल्फ़ाबेट्स बताए थे, अगर वो व्यक्ति आपके आसपास है और आप उसे जानते हैं तो आप खुद उसे पहचान जाएंगे कि हाँ, इस इंसान के साथ में ये सारी चीज़ें हो रही है, मतलब इसी ने ही मेरी लाइफ में ये किया था। तो उसके उल्टे दिन शुरू हो जाएंगे, जो आपके साथ में हुआ है वही चीज़ उस पर्सन के साथ में होना स्टार्ट हो जाएगी और आपको कहीं ना कहीं गॉड ये हिंट दे ही देगा, जजमेंट आपको मिलेगा कि आप देख पाएंगे उसकी आंखों से, आपकी आंखों से कि उसकी तबाही शुरू हो गई है, ठीक है ना। दस गुना तेज रफ्तार से उस व्यक्ति को लगेगी वो सारी चीज़ें। आप देखना उसकी बर्बादी शुरू होने वाली है। इनकी कोई प्यारी चीज़ जिस व्यक्ति ने आप पर black magic किया है, आपकी ज़िंदगी तबाह कर दी, टावर लाया, आपको थ्री ऑफ सोर्ड्स की स्थिति में लाया, ब्रेकअप लाया, हैंगमैन की स्थिति में छोड़वाया है, आपकी फैमिली बर्बाद करी, आपका लव छीना, तो यहाँ क्लियर है कि वो व्यक्ति जो है उसको ऐसा कर्मा मिलने वाला है कि उसकी लाइफ से जो उसका प्यार है वो छीनने वाला है। जिसको ये बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा चाहते हैं, वो उनकी लाइफ से दूर होने वाला है। कुछ ऐसा होने वाला है सडनली कि ये पर्सन सोचते रह जाएंगे कि ये क्या हो गया अचानक से।
बहुत ज़्यादा परेशानी होती दिख रही है। देखिए, आपने black magic के चलते जो खोया है ना, उससे अच्छा आपको मिलेगा। यूनिवर्स एक समय सीमा होती है, तो जितनी परीक्षा आपको देनी थी आपने दे दी है, अब आपके अच्छे दिन स्टार्ट होंगे। लेकिन उस व्यक्ति ने जिसने आप पर किया था, उस व्यक्ति का तो वाट लगने वाली है, उसके इतने बुरे दिन आने वाले हैं कि वो ना जी पाएगा ना मर पाएगा। देखिए, मुझे यहाँ ये दिख रहा है कि जिसने आपकी लाइफ में ये टावर लाया था, परेशानी लाई थी ना, अब उसकी लाइफ सडनली चेंज तो होएगी, बदल जाएगी, ठीक है। इस जो मनमुटाव थे, जो दिक्कतें थी आपके बीच में, अब वही सारी चीज़ें इस पर्सन की लाइफ में होती दिख रही है। इसने black magic कर कर आपके पर्सन को बहकाया था, उनके दिल पर अपना राज जमाया था। तो यहाँ ये दिख रहा है कि आपके फैमिली वालों को बुरा बनाया था, पैसे या इमोशंस के साथ में खेला था, बहुत सारी चीटिंग की थी इस इंसान ने आपके साथ में। और ये भी सब कुछ black magic के थ्रू किया था ताकि आप उसकी बातों में आते जाओ। और आपको लूटा भी है इस पर्सन ने, आपके फैमिली वालों को लूटा है, आपके पर्सन को चीट किया है, किसी तरह से ये आपके पर्सन को लेके चली गई है। कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों का भुगतान इसको करना पड़ेगा जो ये black magic कर रहे हैं या कर रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पता नहीं क्यों ऐसी एनर्जी आ रही है, काफ़ी लोगों के प्रेगनेंसी में भी कुछ केस ख़राब हुआ है और यहाँ क्लियर दिख रहा है कि ये जो लेडी थी या जो भी था जिसने आपके ऊपर black magic किया है, ठीक है, वो नहीं चाहती थी कि आप कोई कंसीव करें, कोई बेबी कंसीव करें या आपकी लाइफ में खुशियाँ आए। तो आपके यहाँ कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हो गई कि मिसक्रेज हो गया या कुछ ऐसा सडनली हुआ है जिसके कारण है ना आपकी लाइफ से खुशियाँ छिन गई है। ये भी black magic का एक पॉइंट था आपकी लाइफ का। यहाँ आप मैच कर लीजिए, आप कुछ कर नहीं पा रहे हैं, आप उसको जानते हैं, आपके आंखों के सामने है वो व्यक्ति, कुछ लोगों के आंखों के सामने है, आप जानते भी हैं कि ये आपसे ज्वेलस है, यही आपको नुकसान पहुंचा रही है। क्यों? क्योंकि वो बहुत, मैं बताती हूँ कि वो बहुत मीठा बोलती है या बोलता है और पर्सनालिटी जो उसकी है ना वो बहुत अच्छी है, गुड लुकिंग हो सकता है या गुड लुकिंग हो सकती है, उसके अंदर क्वालिटी है बात करने की, अपनी बातों में फंसा लेती है वो, इस तरह का मुझे यहाँ दिख रहा है। लेकिन आप उसको बिल्कुल भी कुछ कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कर्मा स्टार्ट हो गया है, जजमेंट आपको मिलेगा, ठीक है, जजमेंट आपको मिलेगा, आपके साथ में न्याय होगा, जिसने जो किया है उसको वो तो मिलेगा। जस्टिस तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि जस्टिस होने वाला है, जैसी करनी वैसी भरनी ठीक है, ये पर्सन रास्ते पर आने वाला है। इनकी लाइफ से लव लॉस, यहाँ पे मैसेज देखिए, रिस्पेक्ट, इसकी लाइफ लाइफ से रिस्पेक्ट चली जाएगी। जहाँ ये बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट पा रहे थे, बहुत ज़्यादा ऊंचे चल रहे थे, इनको ऐसा लगता था कि मेरी तो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है, वहीं ये मुंह के बल गिरने वाले हैं बहुत ज़्यादा। ठीक है, पनिशमेंट, पनिशमेंट का कार्ड निकला है हमारे पास में। तो हमारी जो यूनिवर्स है, जो मदर गाया है, वो इनको ऐसा पनिशमेंट देगी कि ये अपनी गलती के लिए बहुत ज़्यादा परेशान होने वाले हैं, तकलीफ़ होगी इनको। रिटर्न black magic, यूनिवर्स की तरफ से मैसेज निकला है रिटर्न black magic. तो इनको जो रिटर्न black magic होने वाला है, जितनी तकलीफ़ें इन्होंने आपको दी है ना, वो मैंने अभी कहा था आपसे लव लॉस होने वाला है। तो इनकी लाइफ से लव जो है ना, प्यार छीनने वाला है। ये खुद अपने फ्यूचर के बारे में सोच सोच के परेशान हो जाएंगे कि इन्होंने जो पास्ट में गलतियां की थी, जो पास्ट में गलतियां की थी, उसके लिए ये तौबा करेंगे, कान पकड़ेंगे कि इन्होंने बहुत बुरा किया था। कम्युनिटी, इनको समाज से बाहर निकाला जाएगा। कहीं ये जॉब करते हैं, कुछ करते हैं, तो वहाँ से भी इनको बहिष्कार किया जाएगा, इनको निकाल दिया जाएगा। इनकी लाइफ जो है ना पूरी तरह से ख़राब हो जाएगी। एक्शन, अब इनकी लाइफ में कुछ भी एक्शन बाकी नहीं रहेगा। ठीक है, अब ये एक्शन लेने के लायक भी नहीं रहेंगे। क्यों? क्योंकि इनकी लाइफ जो है ना वो टावर में तब्दील होती दिख रही है। I hope reading आपको पसंद आई होगी। अगर रीडिंग आपको पसंद आई है मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स एंड प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर, तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने कहा था कि black magic का आगे का पार्ट लाइए कि उन्हें क्या कर्मा मिलेगा, तो ये मैंने लाई हूँ और आपको रेजोनेट हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Bye bye.